नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद। नमस्कार, मैं हूं Vaibhava Nath Sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। मित्रों, आज हम लोग बात करेंगे 29 दिसंबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। विक्रम संवत 2075 मास चल रहा है पौष का, तिथि कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है, शनिवार का दिन है, नक्षत्र है उत्तरा फाल्गुनी, योग है सौभाग्य और करण है बालव। अगर व्रत पर्व और त्योहार की बात करते हैं तो कालाष्टमी की तिथि जो है आज मनाई जानी है। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए किसी कार्य के संपन्न होने से आपके सामाजिक और पारिवारिक प्रभाव में वर्चस्व में वृद्धि हो, ऐसा योग आपके लिए बनता है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए ओम श्री सूर्याय नमः मंत्र का 108 बार जाप अवश्य करना चाहिए। मानसिक थकान और उदासीनता को आप अपने ऊपर हावी ना होने दें। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए परिवार से, समाज से उपहार व सम्मान का लाभ मिलेगा। जीवन साथी का सहयोग और सानिध्य प्राप्त हो, ऐसे योग आपके लिए बनते हैं। ओम सोम सोमाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और ज्यादा बोलने से बचना चाहिए। सोच समझ करके नपातुला संवाद करेंगे तो आप ज्यादा फायदे में रहेंगे। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए यात्रा देशाटन की स्थिति सुखद और लाभप्रद रहने वाली है। बेरोजगार व्यक्तियों को रोजगार प्राप्ति के योग बहुत अच्छे बनते हैं। ओम अंग अंगारकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। परिश्रम से, मेहनत से पीछे आपको नहीं हटना चाहिए। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए धन पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। कोई महत्वपूर्ण निर्णय इस दौरान आपको आज नहीं करना चाहिए। ओम बुम बुद्धाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। परिवार की बात या सुझाव को आप अनदेखा बिल्कुल भी न करें। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए गलती का खामियाजा आज आपको भुगतना पड़ सकता है। मनोरंजन में व्यय बढ़ेगा, यानी आप अपने परिवार के मनोरंजन के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए कुछ खर्च करें, ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है। ओम व्रीं बृहस्पतये नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए और व्यर्थ की बात में खुद को लगा करके अपना बहुमूल्य समय आप नष्ट न करें। कन्या राशि। कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यय, व्यय भार बढ़ने से तनाव प्राप्त, तनाव होगा। आज आपका खर्च बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसके चलते थोड़ा सा आप परेशान, तनावग्रस्त हो सकते हैं। परिवार के साथ समय व्यय कर पाएंगे। आर्थिक पक्ष से आज आप थोड़ा सा चिंतित रहेंगे। तो इस सभी समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए ओम शं शनिश्चराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। किसी भी स्थिति में आप निराश बिल्कुल भी ना हो। तुला राशि।
तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आहार, विहार, व्यवहार में आज आपका नियंत्रण नहीं रहेगा, यानी आज आप अपने खाने वगैरह पे कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, कुछ भी उल्टा सीधा खाएंगे जो आपके स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। आज अपने स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए और फैमिली के साथ थोड़ा सा तालमेल आपको बिठाना होगा अपने काम में और अपने परिवार में, ताकि आप दोनों को बराबर समय दे पाएं। ओम शुभ शुक्राय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें, उत्साह में कमी ना आने दें। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए कठोर समय में सुधार आएगा, यानी जो भी कठिनाइयां आपके जीवन में चल रही थी उनमें कुछ कमी आएगी। जमीन जायदाद खरीदने का कुछ योग आपके लिए बन सकता है। हनुमान चालीसा का पाठ करना, हनुमान जी को कुछ मीठा भोग समर्पित करना आज आपके लिए बहुत अच्छा होगा। गरीब व्यक्ति का या उसकी परिस्थिति का अनादर अपमान करने से बचना चाहिए। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए अपने लोगों से, आपके अपने परिवार से, अपने दोस्त मित्र से, आपके जो हितैषी, आपके जो शुभचिंतक हैं, उनके साथ कुछ मनमुटाव हो, कुछ विवाद हो, कुछ विरोध उनकी तरफ से आपके लिए आए, ऐसे योग आपके लिए बनते हैं। कुछ बिगड़ा हुआ काम भी आज की तिथि में बनने का योग दिख रहा है, तो परिवार का जो भी वाद विवाद है, जो लोग आपसे नाराज हैं, उनको कुछ समय के लिए साइड करके, इग्नोर करके अपने बिगड़े हुए काम को बनाने का प्रयास करेंगे तो आज आपका दिन शुभ हो सकता है। ओम दुम दुर्गाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और भाई बंधु के साथ लड़ाई झगड़ा वाद विवाद करने से बचना चाहिए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए शुभ ऊर्जा का संचार दिखाई देता है, शुभ समाचार प्राप्त हो, ऐसे योग बन रहे हैं। सेवा और सुख में विस्तार के योग आपके लिए बने हुए हैं। ओम रंग राहुवे नमः मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए और किसी भी व्यक्ति का आप दिल ना दुखाएं। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों को स्वास्थ्य कमजोर बना रहने वाला है। आय के नए स्रोत इस दौरान बनाए बनाए जा सकते हैं। ओम केंग केतवे नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कड़वे बोल बोलने से बचना चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए आय बढ़ने के आसार आपके लिए बन रहे हैं। जो आपने पुराने समय में मेहनत और परिश्रम की है वो आपको अब फायदा दिला सकती है, तो आपको वो जो आपने मेहनत की थी उसको वहीं छोड़ नहीं देना चाहिए, फॉलो अप करते रहना चाहिए, जिससे आपकी पेमेंट वगैरह, आपको उसका फ़ायदा वगैरह, आपका जो हिस्सा शेयर वगैरह हो वो प्राप्त हो सके। ओम रांग रामाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और कार्य में अगर कोई विघ्न आ जाए, बाधा आ जाए, अवरोध हो, तो उससे मन को आप निराश न करें। तो दोस्तों ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय के बारे में, जिसमें आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर किसी व्यक्ति की शनि की sadhesati चल रही है, ढैया चल रही है या अशुभ शनि की महादशा अंतर्दशा है, तो ऐसी स्थिति में आपको कौन सा दान करना शनि के दोषों से, शनि के कष्टों से मुक्ति दिला सकता है।
शनि की sadhesati, ढैया या अशुभ शनि की महादशा, अंतर्दशा में प्राप्त होने वाले अशुभ फलों से बचने के लिए अपने धैर्य और सहनशक्ति के लिए शनि का उपाय करना चाहिए। विपरीत समय में व्यक्ति की संघर्ष करने की क्षमता बढ़ जाती है तथा ऐसे समय में व्यक्ति अपनी पूर्ण दूरदर्शिता से निर्णय अगर करे तो उसके लिए कष्ट को झेल पाना थोड़ा आसान हो जाता है। इस कारण से निर्णय लेने में जो आपकी कमियों की संभावना होती है वो भी कम होती है। अगर आप थोड़ा दूरदर्शिता दिखाएंगे, थोड़ा सोच समझ करके काम करेंगे तो चांसेस ये होते हैं कि बुरे दौर में जो नुकसान होना है वो कम हो। आपको कैलकुलेशन अगर आपका ठीक रहेगा तो वो नुकसान की भरपाई की जा सकती है। sadhesati के कष्टों में कमी करने के लिए शनि से संबंधित अनेक उपाय किए जा सकते हैं। शनि की sadhesati में, ढैया में या अशुभ शनि की महादशा अंतर्दशा के समय में व्यक्ति के मानसिक कष्टों में वृद्धि हो जाती है। इस अवधि में व्यक्ति को अपने कार्यों को पूर्ण करने के लिए बार-बार प्रयास करने पड़ते हैं, कार्य पूरे नहीं होते, कहीं ना कहीं से उनमें विघ्न, बाधा, व्यवधान, कोई ना कोई रोक उसमें पड़ ही जाता है। मेहनत के अनुरूप सफलता न मिलने के कारण भी व्यक्ति के स्वभाव में निराशा का भाव आने लगता है और इसका बहुत बड़ा कारण जो है आपकी ग्रहों की स्थितियां या इस तरीके की शनि की dhaiya, sadhesati या अशुभ शनि की महादशा, अंतर्दशा का प्रभाव ज़्यादा होता है। तो ऐसे में जब व्यक्ति डिमोरलाइज होने लगता है, निराश होने लगता है, तो ये जो उपाय होते हैं ये बहुत काम करते हैं। तो करना ये चाहिए कि इस अवधि में बाधाओं में कमी करने के लिए व्यक्ति को शनि से संबंधित कुछ उपाय और दान करना चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि शनि को प्रसन्न करने के लिए शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष में आप जल चढ़ाएं। जल चढ़ाने की मैंने जो विधि बताई वो लोगों को बहुत फ़ायदा देती है। आज भी उस वीडियो पर लाखों लाख हिट है, प्रतिदिन लोग उसको बहुत देखते हैं, बहुत फॉलो करते हैं और उस उपाय से लोगों को फ़ायदा बहुत मिलता है। तो उसमें करना ये होता है कि स्टील के लोटे में कच्चा दूध थोड़ा सा ले लीजिए और उसको बाकी पानी से भर दीजिए और एक चम्मच काला तिल डालें और कुछ भी उसमें मीठा मिला लीजिए, चीनी मिला लें, शहद मिला लें या गुड़ मिला लें, इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ आप मिला लें और इस जल को आपको पीपल के वृक्ष में समर्पित करना होता है। तो ये तो बात हो गई जल दान की। अब हमको पीपल शनि के दोषों से, कष्टों से मुक्ति पाने के लिए किस चीज़ का आपको दान करना चाहिए इसको भी समझ लीजिए। सबसे पहले सवा मीटर काला कपड़ा ले लीजिए, एक मुट्ठी काली मिर्च, एक मुट्ठी जौ, एक मुट्ठी जो है आ, काले तिल ले लें और साबुत उड़द जो का, आ, काली उड़द जिसे बोलते हैं, साबुत उड़द, खड़ी उड़द जो है वो ले लीजिए। सरसों का तेल ले लीजिए, सौ ग्राम की बॉटल ले लीजिए। ये सब सारी चीज़ें लेकर के कुछ दक्षिणा के साथ ग्यारह रुपये इक्कीस रुपये के साथ आपको शनिवार को इन वस्तुओं का दान, जो शनि का दान लेते हैं उनको करना चाहिए। और अगर ऐसा कोई व्यक्ति जो शनि का दान विशेष रूप से लेता हो वो ना मिले तो किसी गरीब व्यक्ति को, आप भिखारी व्यक्ति को, असहाय व्यक्ति को दे सकते हैं।
सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात यह है इस उपाय में कि ये जो कुछ भी शनि से संबंधित दान की वस्तुएं हैं, दान की चीज़ें हैं, वो आप शनिवार को नहीं खरीदेंगे। शनिवार को आपको नहीं खरीदना है। हफ्ते के बाकी दिनों में आप कभी भी खरीद करके रख सकते हैं, उससे आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। तीसरा दान छाया दान होता है। छाया दान कैसे करना होता है उसको भी समझ लीजिए, वो भी मैंने पहले समझाया हुआ है। एक लोहे की कटोरी लेनी होती है, कच्चे लोहे की कटोरी, स्टेनलेस स्टील नहीं। लोहा और स्टील में बहुत अंतर है। वो स्टील जिसका तावा वगैरह घर में खाना वगैरह बनाने के लिए बनता था, पहले लोहे की कढ़ाई वगैरह भी आती थी, तो कच्चे लोहे की आपको कटोरी लेनी है छोटी सी, और सरसों के तेल की एक बोतल लेनी है। पीपल के वृक्ष के पास जाना है, उस कटोरी में तेल भर देना है और फिर उस कटोरी को हाथ में लेकर के अच्छे से उसमें आपको अपना चेहरा देखना है और देखने के बाद उस कटोरी को उठा करके पीपल के वृक्ष की जड़ में रख देना है। आप चाहें तो ये दोनों उपाय पीपल के वृक्ष में जल देना और पीपल के वृक्ष के नीचे खड़े होकर के, उसकी छाया में खड़े होकर के अपनी छाया का दान करना, ये दोनों उपाय आप एक साथ भी कर सकते हैं। आप चाहें तो ये दोनों उपाय एक, कोई भी उपाय, कोई भी एक उपाय सुबह कर ले, कोई भी एक उपाय शाम को कर ले, वो भी चलेगा। बार बार लोगों की कुछ क्वेरीज आती हैं कि हम एक ही पेड़ पर क्या सुबह और शाम दोनों के समय में उपाय कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ लोगों ने पूछा कि हमने सुबह के टाइम में छायादान किया था, जब हम शाम को गए तो वो कटोरी और सरसों का तेल वहाँ एज इट इज़ रखा था, उसको हमने देख लिया दोबारा, तो कोई दोष तो नहीं? उसमें कोई दोष नहीं है। आपने दान दे दिया, पीपल देवता ने उसको स्वीकार कर लिया, बस आपके सिर से जिम्मेदारी खत्म। जब आप कटोरी में अपना चेहरा देख रहे हो तो आपको अपने भाव, अपने विचार यही रखने हैं या प्रार्थना यही करनी है कि मेरे ऊपर आने वाली किसी भी प्रकार की समस्या मेरे ऊपर ना आए, मैं अपनी छाया, अपनी इमेज आपके पास रख करके जा रहा हूँ, जो कुछ भी कष्ट आना है वो मेरी इस छाया पर आए, मेरे ऊपर ना आए। इस तरीके की भावना बोल करके आपको वो कटोरी वहाँ रख करके वापस आ जाना है, फिर पीछे मुड़ करके नहीं देखना है। आप घर आ जाइए, घंटे दो घंटे बाद दोबारा आप उपाय करने के लिए जा सकते हैं, उसमें किसी भी तरीके की कोई बाधा, कोई बाउंडेशन नहीं है, कोई भी तरीके का डाउट, कोई भी संदेह अगर आप मन में लाएंगे तो आपके उपाय में, आपकी सफलता में फिर संदेह हो जाता है। तो मित्रों, आशा करता हूं कि ये जो तीन प्रकार के अलग-अलग दान आपको मैंने बताए, ये आपको निश्चित ही पसंद आएंगे और आप इसे करके अपने जीवन में जिस भी प्रकार की समस्या हो, बाधा हो, कष्ट हो, उससे आप मुक्ति पा सकते हैं। आप लोगों से बार-बार आग्रह करता हूं कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करिए, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमस्कार।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल वैभवन। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे chamatkari totke के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।